सापो को लेकर आज भी दुनिया भरी के लोगों में काफी ब्रह्म फैला हुआ है। लोग अंध्विश्वास और सापो से जुड़ी कई बातों पर यकीन करते हैं। आपको बता दे कि दुनिया में सापो की 2500 से अधिक बजातिया पाई जाती हैं, जिन में से करीब 500 जहरीली होती हैं। हम आपको दुनिया में पाई जाने वाले 5 ऐसे विस्याले शापो के बारे में बताएंगे, जिनका काटा पानी भी नहीं मांगता है। इनलेंड टाइपन। यह साप जमीर पर पाई जाने वाले सापों में सबसे जहरीला होता है। इसकी एक पाईट में 100 मिलिग्राम तक का जहर होता है जो कि बहुत जादा नहीं है। पर इतना घातक होता है कि 100 इंसानों को मौत की नहीं इसला सकता है। इनका जहर रेटर स्नीक की दुलना में 10 गुना और कोब्रा की दुलना में 50 गुना जादा घतनाग होता है। यह साप आबादे से दूर रहना पसंद करते हैं। अगर इनका सामना किसी इनसान से हो जाए तो वह बज नहीं सकता। इसे इनसान को खत्म कनने के लिए काफी है। यह आश्ट्रेलिया में इनसान इलागों के पास जादा पाया जाता है। इस साब का एक छोटा सा बच्चा भी इसी इंसान को मौत दे सकता है। इनकी चाहल बेहत तेज होती है और एक बार खत्रा मैसूस होने पर ये पीछा करके उसे काट कर ही दम लेते हैं। रेटर स्नेक ये उत्तरी अमेरिकर का सबसे जहिला साब है। इस साब अपनी पूच के आखिरी से रेपर बने चल्लों के कारण पहचान जाता है। जब ये अपनी पूच को हिलाता है तो ये चल्ले बच्चों के जुनजने की तरह आवाज करते हैं। इसलिए इसका नाम बेटर स्नेक पड़ा है। इस साब अपनी कुल लंबाई के दो तीहाई इस से तक वार कर सकता है। जो कि बहुत जादा है। इस साब को बहुत जादा गुसा आता है। इस साब के पच्चों में सबसे ज़्यादा जहर वरा होता है। प्लैग मामबा, प्लैग मामबा अफ्रीका में पाये जाता है, यह धर्ती पर सबसे तेज चलने वारा साप है, जो कि 20 कोविटर पति मुंटा की रफ्तार से अपने सिकार का पीछा कर सकता है, प्लैग मामबा का सिर्फ एक मिलीग्राम जहरी इसान को मानने के लिए काफी है, फिलिपीन कोवरा, कोवरा साप की अधिकांस बजादिया जहरी नी होती है, और फिलिपीन कोवरा में कुछ जादा ही जहर बड़ा हुआ है, श्कार को टसनी की बजाए उस पर दूह से जहर थोगता ही, तो तीन मीटर की दूह से भी सिकार पर जहर जोग सकता है, यह एक वार में काफी मातरा में जहर थोगता है, इसका जहर नीरोटॉक्सिक होता है, जो कि सीदह सांस और दिलपरसर करता है, तो ये थे दुनिया के पांस सबसे जहरीले साप इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आज इफिसकी फैक्स को सबस्क्राइब करके पहला इकन को दबाना बिल्कुल न भूले और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें